नमस्कार दोस्तों आप सुभी कस्वागत है हमारे चैनल पर दोस्तों मैं आपके लिए लेकर आया हूँ 17 से 20 दिसंबर तक के लिए धैनिक राशिफल आए दोस्तों शुरू करते हैं और जानते हैं आपका आने वाला दिन कैसा रहेगा चोथे राशी लेते हैं कैंसर यानि करक राशी करक राशी 17 दिसंबर के दिन आप थोड़ा सा अकेरापन महसूस कर सकते हैं इस दिन लोगों का प्यार तो आपको मिलेगा लेकिर उनका सही योग नहीं मिलेगा हलाकि समाज में आपकी प्रतिष्ठा में वृद्धी होगी कारे के छेतर में सफलता मिलेगी व्यापर वृद्धी के योग बने हुए हैं इस दिन जिस काम को आप हाथ में लेंगे उसमें आपको उत्तर उत्तर सफलता पाप्त होने के संकेत हैं इस दिन आप अपने ऊपर विश्वास करके जिस भी कारे को करेंगे या करने का प्रयास करेंगे उस कार में आपको पूरता अवश्य मिलेगी 18 दिसंबर के दिन आपको थोड़ा सा संतुरेत रहना होगा अपनी वाणी से अपने व्योहार से इस दिन किसी को आप क्या कहते हैं या किसी को आप अपने बारे में या अपने किसी काम के बारे में कितनी जानकारी देते हैं इसी बात पर निर्भर करेगा कि आपका उसके साथ आगे का क्या relationship बनेगा यानि आपको कितना फाइदा होगा और कितना नुकसान जो व्यवहार है उसमें भी एक नियंतरन रखें व्यवहार उतनी ही कुशलता से करें जितना आवश्यक हैं आवश्यक्ता से अधिक कुछ करना और आवश्यक्ता से कम करना दोनों आपके लिए हितकारी नहीं होगा इसलिए संतुलन बनाए रखने का पूरा प्रयास करें 19 दिसंबर के दिन धन को लेकर के आपको धोखा दिया जा सकता है या समाज में आपकी प्रतिष्ठा में थोड़ा सा हरास हो सकता है यानि कमी आ सकती है इस दिन पहला तो किसी पर ज्यादा विश्वास ना करें दूसरा किसी के बताए बातों पर विश्वास करके कारे तो बिल लोचना के शिकार भी हो सकते हैं 20 दिसंबर बढ़िया दिन नहीं है इस दिन आप इश्वर के कोब भाजन के शिकार हो सकते हैं इश्वर द्वारा प्रदान किया गया या इश्वर द्वारा प्रदत किसी ऐसे कारे से आपको नुकसान हो सकता है जो आपने उमीद नहीं करी हो व्यापारिक मामलों में या कारे छेतर में कोई नया बदलाव इत्यादी ना करें। किसी भी नये कारे की योजना इस दिन ना बनाए तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। इन चारो जुनों में प्रेम समंधों, व्योसाय और व्यवाहिक जीवन के लिए 1920 तारीक बढ़िया नहीं हैं, 17 और 18 अच्छे रहेंगी। तो दोस्तों ये था देनिक राशिफल, 17 से 20 दिसंबर के लिए आपको ये कारे करम कैसा लगा, अपने अनुभो, अपने सुझाओ, कमेंट सेक्षन में जरूर दिखें। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद, नमस्कार।